24 में तो इसके पत्ता साफ है, गया, अच्छे दिन जभी आएंगे, यानि जो विकास विकास अच्छे दिन का जहां सा देखे जो आया था ना, अब तो अच्छे दिन जभी आएंगे, यो अभी चला जाए और इस सो जाए, यो कहां मैं ठारे गंटा जागू, यो सो तो रवि यो कुछ नहीं है, इनका काम पर श्राम मंदर बना देना, 370 अटा देनी, हिंदू-मसलमान से लड़ा देना, जाति-पाति से लड़ा देना, इनका ये काम है, इनका कोई और किसे दो मतलब नहीं है, दुनियादा, इनके तो यह थाली और घंटा बजा मंदर में, और कोछ पैंसन ने, इस सरकार ने बहाले नहीं करी, तो इस सरकार, बीजेपी सरकार का इस देश और परदेश से सूपड़ा साफ हो जाएगा। जितना भी पैसा लूटा है, उसको माप कर दिया, और अनका बतलब वो नुक्सान किया, पैंशन नहीं मिल रही है, आप लोगों पुरानी पैंशन, इसके पीछे की साजिस क्या नजर आती है, कि सरकार आखिर उसके मंशा क्या है, मंशा बे सब सर्मी है, सारे कुछ इवियम जितना भारा, उसके बदलने आये थे, तरक्की करने आये थे, बोले तेहर वर्क का विकास होगा, इनने देश डवा दिया, कितने वर्स पीछे कर दिया ने देश, इनने देश का कोई वो नहीं किया, इनने 70 साल में जो कांग्रेस ने कमाया था, जो बनाया था, उसको जाड है, महाँ पर भी उन्होंने अलान कर दिया कि हम पुरानी पेंशन देंगे, कांग्रेस जहां जहाएगी, वहाँ पुरानी पेंशन भाल होगी, सीदी सी बातर, कांग्रेस ही आएगी, अब इसमें कांग्रेस ही आएगी, इनने जो कांग्रेस को बदनाम करने के लिए, जो ट का जो मुद्दा है सरकार को ले डूबेगा सरकार को इससे उपसान देखिए जो परानी पेंशन का मुद्दा है यह पूरे देश में फैला हुआ है करमचारी अपना हक की लड़ाई लड़ रहे हैं यह हमारा हक है इसे हम लेकर लेंगे चाहे हमें कुछ भी कहीं तक जाना हम बता देंगे हम अपनी पुरानी पेंशन लेकर रहेंगे तो नहीं लग रहा है कि शरकार को यह संदेशा जा रहा हो कि यह विपक्ष की बाटियों द्वारा आयुजित की हुई रहलिया है यह लोग सारे राजनीत करने हैं इसलिए पुरानी पेंशन नहीं देंगे ऐसा हम सरकारी कर्मचारी हैं यह हमारा सव्धानिक करतव है और हम अपनी सव्धांिक तरीके से तोरीके से पनी मांगे मान रहे हैं यह इनका ऐसा नहीं है ये बच्चे भी बड़े हो जाते हैं उनके भी खर्चे हो जाते हैं उसके खुद के भी खर्चे हो जाते हैं तो इनको सोचने चाहिए मैं यह कहना चाहता हूँ आप इसके माध्यम से बीजेपी सरकार को कि यह भी तो पांथ साल में MLA या MP बनते हैं और इनकी कई-कई पैंसन होत है कहरें प्रपगंडा हि इनकी कोई मंसा नहीं है यह देश का बला नहीं चाहते कैन इस पर सबहरा नीति, आ कोई कोई डिवेट नहीं को पुझगारप होता है, इनका काम वैस्तराम मंदर बना देना, 370 हटा देनी, हिंदू मुसलमान से लड़ा देना, जाति पाती से लड़ा देना इनका ये काम है, ने कोई और किसी दो मतलब नहीं है, दुनियादारी से तो राजनीद बतलने आएं, अरे किसकी राजनीद बतलन करने जा रहे बाकी चीजों को करी दिया नहीं चोड़ा क्या है सब कुछ अनु ने पेकान और तो यह भासन देता लाल के लाउung वह भी इसने दार दिया वह भी किर भी जड़्या इसने इस राने वाले समय में कुछ सरकारी नहीं बचेगा अगर यह सरकार यह तो चाहता हूं कि 9 साल सरकार को हो चुके हैं सायद में इस देश और प्रदेश के अंदर बेरोजगारी जो बढ़ी है वो पहले कभी नहीं बढ़ी है देश के अंदर जब बेरोजगारी है तो भुकमरी भी है यह अपना आपको कहना चाहते हैं कि हमारे देश की आर्थिक सिस्थी मजबूत हुई है अभी मैंने टाइमस ओफ इंडिया में पढ़ाता नाराइन मूर्तिन लिखा है यदि देश का नौजवान एक हपते के अंदर सत्तर गंटे काम करेगा जब इस देश की आर्थिक सिस्थी सुदर सकती है दंका बज़ रहे दुनिया में जब यह देखिए बारे गंटे वह सब्ते में काम करेगा दो गंटे आने दो गंटे के जाने वो कितने गंटे सोएगा हमारा देश क देश की बेरोजगारी खतम हो जाएगी ऐसा हो रहा है कि मजदूरी करो और अपना हक मत मांगो सरकार से थाली और घंटा बजा मंदर में और कुछ मत करो बस इनका काम यू रहेगा और कुछ ना है कि अगर बहाली नहीं हुई तो 24 मुश्किल है यदि पैंसल ने सरकार ने बहाली नहीं करी तो इस सरकार बीजेपी सरकार का इस देश और परदेश से सुपड़ा साफ हो जाएगा यदि इसने पैंसल बाहली नहीं करें क्योंकि सुपड़ा साफ हो जाएगा कोई भी करमचारी अधिकारी इनकी कोई वोट नहीं देगा क्योंकि उनका भी तो राइट है वोट डालने का Constitution सपेश लिखा है हमें तो वो सरकार चाहिए जो जनीद के काम करती हो मैं ये कहना चाहता हूँ कि सन 1947 और 50 में जब हमारा पुनरगटन हुआ था इस देश का जो सरकार उस टाइम उस सरकार थी उसने जो स्टेक्चर खड़ा किया था आज वो स्टेक्चर जो सरकारी तंत्र है वो सारा ये मोधी सरकार ने अपने 9 साल के कारिकाल में वो सारा बेग दिया हम ये कहना चाहते हैं कि इसकी कोई जागिर नहीं है वो वो हमारे सभी क्योंकि उन्होंने आजादी के लिए बहुत लड़ा था ये क्यों बेक रहा उसको इससे विकास नहीं होता आप ये देखिए आपका कोई घर बेग दे तो आप उसको विकास मानते हो नहीं आप बताईए कोई अपना घर बेग दे क्या वो विकास का काम है ये नहीं है और फेर वो किराय पे कहीं रहे तो ये दोड़ी है ये अडाणी अम्मानी को जितने सरकारी तंत्र है उनको ये लाप पहुचाना चाहता है इसलिए ये ऐसा परतीत हो रहा है और इसलिए ये इस देश को बेक जितने भी पीशियों है वो सब इसने बेग चुके हैं और ये उनी की तरफ बढ़ रहा है हमें ऐसा लग रहा है कि आने वाले टाइम में हमारे इस भारत देश को बहुत भारी खत्रा होगा आने वाली जनरेशन है उनको भी बहुत भारी खत्रा होगा क्योंकि सरकारी तंत् कि यह को बहुत से लोग ऐसे हैं जिनको साम को खाने के रोटी नहीं है और वो भूके ही सो जाते हैं तो ऐसे कैसे विकास होगा जो अभी माहूल बन रहा है कि सिर्फ काम करो अपना अधिकार मत मांगो और सरकार ने एक माहूल बना दिया भाई हमारा काम नोकरी देना थोड़ी है वो तो कहते हैं दो करोण रोजगार देंगे मिला तो है नहीं किसी को क्द्र सबस्कारेट इनकों और नहीं है अच्छे दिन जब ही आएंगे जो आये था ना अब तु जब आएंगे योदी चला जा और इस सो जा यो कहां मैं ठारे गंटा जागू यू सो तो रवेट चो तो भी ठीक है या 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 यह जाग चुका है पहले जहां से मागा इसका यह दो करोड़ का जहां सा दिया था नोक्री का इसने किसी को नोक्री तो देनी नहीं है बस मंदर का जन्वरी में जनता को मून डाइवेट करने में लगा हुआ है और कुछ नहीं करना इसको अभी अंधभक्त अभी अंधभक्त हैं बहुत काम कर रहा हूं मैं बाड़ी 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 बात यह मीडिया दिखा रही है यह दलाल मीडिया है नहीं यह दिखा रही है कुछ नहीं हाँ गोदी मीडिया दलाल मीडिया इतनी घट्या मीडिया कभी नहीं हुई ऺजा है हाँ सब कुछ विका हुआ है दला ने सब कुछ इनने पैसा इसी पर लगाया है मीडिया पर एडी पर खरीदा बहुत है खरीदा बहुत है बनाया कुछ नहीं है सारे आरोपी पक्ष में हो गया है जो धर नाधिय जो आंदोलन करे उसको जेल में डाल दो जो बीजे पी में वो पाक साफ है यूज्यों कहता हैमें अकेला मोदी सब परभारी अब 38 आपने देखा दिये अब कहा गया है हो मोदी अब डर लगा है अब डर लग रहा है अब पा अब देखो अपने नाम से कितनी बोट मांगता अब तो कभी कहता है फूल पे कभी यूटूब अब चैनल पागया यूटूब सप्राइक करो लाइक करो अब आगो वाप है क्यों दीखी कि गोदी मीडिया को देखना रहा है यह चला नहीं कोई न देख रहा है अब तो तुम यूटूब चैनल पे अब कहा कहवागा या था कि रहें दविस्म उल्टे दिन गया मोदी करमचार यक्ता जिंदावाद करमचार यक्ता जिंदावाद